Hello friends, welcome to Indian Study. Indian Study पर आपका स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैथ की वीडियो लेकर के आया हूं जो कि आपके आने वाले एग्जाम्स यूपी जेल वार्डर के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसा कि पिछली वीडियो में टारगेट रखा था 500 लाइक का, ठीक उसी प्रकार से मैं इस वीडियो में भी लाइक रखूंगा 500 लाइक का। अगर आप इस वीडियो को 500 लाइक तक पहुंचाते हैं तो जो मैथ की श्रृंखला जो सीरीज चल रही है उसको मैं आगे कंटिन्यू रखूँगा, ठीक है। जिसमें पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि एक परीक्षा में अधिकतम अंकों के 20% अंक प्राप्त करने वाला छात्र 5 अंकों से अनु-, अनुत्तीर्ण हो जाता है और दूसरा छात्र जो है जो अधिकतम अंकों का 30% अंक प्राप्त कर लेता है और उत्तीर्ण अंकों से 20 अंक अधिक पा लेता है, तो उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक प्रतिशत कितना होगा ये हमसे पूछा गया है। अब देखो, इस बेचारे को हमने मान लिया कि टोटल अंक है एक्स, अगर एक्स का, अ, टोटल अंक जो है वो एक्स, एक्स का ये 20% प्राप्त करता है, कितना, एक्स का 20% प्राप्त करता है, लेकिन ये फेल हो जाता है 5 अंकों से। अगर हम कह दें इस बेचारे को 5 नंबर दे दें तो ये पास हो जाएगा कि नहीं हो जाएगा, ईमानदारी के साथ बताना। लेकिन जो एक विद्यार्थी अलग है जो 30% अंक प्राप्त करता है, एक विद्यार्थी 30% जो है वो अंक प्राप्त करता है और 20 अंक जो है वो उतना जो आपका, अ, पास होने के लिए अंक चाहिए तो उससे 20 अंक ज़्यादा ले आता। अगर हम इसमें से 20 अंक घटा देंगे तो ये व्यक्ति केवल पास हो जाएगा, समझ रहे हैं। ये उत्तीर्ण से 20 अंक ज़्यादा लाता है लेकिन ये बी-, 5 अंक क्या करता है, कम लाता है, तो ये भी केवल पास, ये भी केवल पास, दोनों को बराबर कर दो। अब देखना x का 20% यहाँ जाएगा और 20 यहाँ आ जाएगा, ये माइनस का है, ये यहाँ पर, अ, आकर के प्लस हो जाएगा, यानी कि हो जाएगा ये 25। अब देखना x के 30% में से x का 20% गए, जाएगा तो कितना बचेगा, 10%, और परसेंटेज में से नीचे 100, अ, परसेंट हटाएंगे तो नीचे 100 बढ़ जाएगा, 10 से 10 चला जाएगा ये 10 बार, और ये हो जाएगा यहाँ पर 10 का मल्टीप्लाई 250, यानी कि x की वैल्यू आ गई हमारे पास 250। टोटल पूर्णांक जो है वो 250, 250 का 20% क्या है, हमको क्या बताना है, उत्तीर्ण होने के लिए आवश्यक प्रतिशत बताइए। तो देखो 250 का क्या लगा लो, 20%, तो 250 का 20% निकाल लो, सॉरी 250 का 20% निकाल दो तो 50 आएगा, कितना आएगा 50। 250 का 20% निकाल दिया तो कितना आ गया 50, और 5 अंक और दे देंगे, यानी कि 55 अंक जो है उसे पास होने के लिए चाहिए हैं, ठीक है, 55 अंक। लेकिन हमको क्या लगाना है, प्रतिशत, कितने में से, 250 में से इंटू में 100%, ठीक है। एक जीरो से एक जीरो, अ, एक जीरो से ये हो जाएगा एक जीरो, पाँच से चला जाएगा ये कितने बार, 5 बार, और 5 से चला जाएगा ये 11 बार, 5 से चला जाएगा 2 बार, 11 दूनी 22, यानी कि 22% जो है वो आपका आंसर हो जाएगा, तीसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने कि एक रेडियो का अंकित मूल्य 410 है, इस पर 10% का, डिस्काउंट देकर के आठ परसेंट लाभ होता है। यदि बिल्कुल छूट ना दी जाए तो उसके लाभ का प्रतिशत कितना होगा, ये हमसे पूछा गया है। तो मैंने इसके लिए एक फॉर्मूला बताया था, ठीक है, पिछली वीडियो में ही बताया था। फॉर्मूला क्या बताया था, लाभ प्लस में डिस्काउंट यानी कि छूट अपॉन में हंड्रेड माइनस के छूट यानी कि डिस्काउंट इंटू में हंड्रेड परसेंट, यही बताया था। बस फॉर्मूले में वैल्यू पुटअप कर दो, हमको अंकित मस, अंकित मूल्य से कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो देख लो हमने लाभ प्लस में छूट यानी कि आठ प्लस में डिस्काउंट कितना है दस बटे में हंड्रेड माइनस के डिस्काउंट कितना है दस इंटू में हंड्रेड परसेंट, ये हो जाएगा अठारह बटे में नब्बे इंटू में हंड्रेड परसेंट, अठारह पंजे नब्बे, पाँच से जाएगा सौ बीस बार, बीस परसेंट आपका आंसर, चौथा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तीन संख्याओं का औसत साठ है, औसत दिया हुआ है तो योग निकाल लो, योग बराबर में होता है औसत गुणे में संख्या, तो संख्याएं कितनी है तीन, योग निकल जाएगा साठ दिया कितना हो जाएगा एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी योग निकल गया। उनमें पहली संख्या शेष दो संख्या के योग का क्या है, बरा शेष दो संख्या के योग के एक बटे चार के बराबर में है। पहली संख्या जो है एक्स, हमने तीन संख्या मान ली एक्स वाई जेड, शेष दो संख्या कितनी हो जाएंगी वाई प्लस में जेड, ठीक है। शेष दो संख्याओं के शेष दो संख्याओं के योग के एक बटे चार के बराबर में है, एक बटे चार के बराबर में है कौन, पहली संख्या, तो यहाँ से आ जाएगा आपका फोर एक्स बराबर में वाई प्लस में जेड। ये आपका योग दिया है, योग क्या दिया हुआ है देखो एक्स प्लस में वाई प्लस में जेड बराबर में आपका कितना दिया एक सौ अस्सी, वाई प्लस जेड की वैल्यू कितनी आई थी अभी फोर एक्स, यानी कि एक्स प्लस में फोर एक्स बराबर में कितना हो गया वन एट्टी, यहाँ पर हो जाएगा फाइव एक्स बराबर में कितना हो गया वन एट्टी, पाँच से काट दो, पाँच दिया पंद्रह, कितना बचा तीन, पाँच छक्के तीस, छत्तीस आ गया। पहली संख्या हमको बताना है, पहली संख्या हमने एक्स ही तो मानी थी और एक्स की वैल्यू ही कितनी आई छत्तीस आई, यानी कि इस क्वेश्चन का पहला ऑप्शन दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट, समझ रहे हैं। इस तरीके से करोगे तो ये सारे क्वेश्चन होते चलेंगे बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, और देखना सॉल्विंग जो मैं आपको दूंगा, सॉल्विंग बिल्कुल अलग है, ये अपने तरीके से मैं सॉल्व करवा रहा हूँ, समझ रहे हैं। एक व्यक्ति ने एक घोड़ा पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा, यदि उसे बीस परसेंट कम मूल्य पर खरीदता तो उसे छह सौ रुपये कम में बेचा होता तो उसे बत्तीस परसेंट का लाभ होता, तो क्रय मूल्य बताओ। देखो एक व्यक्ति ने एक घोड़ा जो है वो पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा, हमने क्रय मूल्य मान लिया एक्स पंद्रह परसेंट लाभ पर बेचा यानी कि एक सौ पंद्रह परसेंट, ठीक है। अब वो कह रहा है यदि वो पाँच पच्चीस परसेंट कम, कम में खरीदता खरीदता, अगर वो क्रय मूल्य का पच्चीस परसेंट कम यानी कि पचहत्तर परसेंट में खरीदता तो साठ छः सौ रुपये कम में बेचता, तो यहाँ पर माइनस छः सौ रुपये कम में बेचता तो उसे कितने प्रतिशत बत्तीस परसेंट का लाभ होता, तो बराबर में एक सौ बत्तीस परसेंट, और ये हो जाएगा बराबर टोटल। तो इसको आपको सॉल्व करना है, ये एक क्वेश्चन जो मैंने आपको बता दी, x का 115 परसेंट माइनस के 600 बराबर में x का 75 परसेंट इंटू में 132, समझ गए, क्योंकि लाभ हो रहा है इसलिए प्लस कर रहे हैं, यहाँ पर भी लाभ हो रहा है इसलिए हमने प्लस करा। इसको सॉल्व कर लोगे तो आंसर आएगा आपका 3750, पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा।
डायरेक्ट इसलिए बता दे रहा हूं क्योंकि ये सॉल्विंग आपको करना है, कैलकुलेशन है। कैलकुलेशन जितनी घर पे प्रैक्टिस करोगे उतनी मैथ आपकी अच्छी होएगी, ये मैं आपसे गारंटी के साथ बोल सकता हूं। बस आप लोगों को कैलकुलेशन करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ए एक काम को 12 दिन में करता है, बी 18 दिन में करता है, वे दोनों दो दिन तक साथ काम करते हैं। देखो ए जो है वो 12 दिन में करता है, बी जो है 18 दिन में करता है, दोनों ने दो दिन तक साथ में काम किया तो दो काम ने मल्टीप्लाई करवा दिया सिंपली, बिल्कुल सिंपल तरीके से, ठीक है। अब वो कह रहा है ए चला गया, एक ए दो दिन के बाद ए को भगा दिया, रहेगा काम कौन, बी, बी काम करेगा ना, तो बी तो 18 दिन में कर रहा, शेष काम को भी कितने दिन में पूरा करेगा, तो हमने मान लिया बी एक्स दिन में करेगा, काम था एक हो गया पूरा, समझ रहे हैं? बताओ पूरी इक्वेशन मैंने यहाँ पर आपको बना के दे दी, अगर आप सॉल्व करना चाहो तो कर लो। यहाँ पर 36 एलसीएम ले लेना, ठीक है, टू ऑफ कितना रहेगा, बारह या छत्तीस, अठारह दूनी छत्तीस, दो से आएगा अठारह बार, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, देखो पाँच बजे अठारह बच रहा, कितना देखना पाँच बटे अठारह प्लस में यहाँ पर एक्स बटे में अठारह बराबर में वन, अठारह एलसीएम ले लो, फाइव प्लस में एक्स बराबर में हो जाएगा वन, तो एक्स बराबर में कितना हो जाएगा, अठारह में से पाँच गया तो कितना बचेगा, जल्दी बताओ, तेरह। तो सही आंसर कितना हो जाएगा ए। जो बी है जो कितने दिन में शेष काम को पूरा करेगा, तो बी तेरह दिन में शेष काम को पूरा करेगा, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने, जल्दी बताओ, बहुत सिंपल है, सिम-, सरलीकरण का सवाल दिया हुआ है, बहुत सिंपल क्वेश्चन, जल्दी बता दो। सबसे पहले डिवाइड होगा, फिर मल्टीप्लाई होगा, फिर ऐड होगा, फिर सब्ट्रैक्शन होगा, ठीक है। अब देख लो इसका डिवाइड देंगे, 26 का डिवाइड देंगे कि-, कितने में, इकतीस सौ बीस में, तो सही आ, आपका कितना आ जाएगा वो मैं आपको बता दे रहा हूँ, 44 कितना आ जाएगा, तो यहाँ पर 120 आएगा, ठीक है, प्लस में तेरह तिया उनतालीस यानी कि 390, इन दोनों को जोड़ दोगे तो हो जाएगा आपका 510, यानी कि इस क्वेश्चन का कौन सा दूसरा ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये देख लीजिए, 2.4, 0.36, 7.2 का आपको एचसीएफ यानी कि महत्तम समावर्तक मासा निकालना है। जब भी ऐसे आ जाए तो देखो पॉइंट हटाएंगे, चौबीस बटे में दस आ गया, यहाँ पर पॉइंट हटाओ छत्तीस बटे में कितना आ गया सौ, यहाँ पर पॉइंट हटाओ तो कितना आ जाएगा बहत्तर बटे कितना आ गया सौ। अब क्या करो, जब भी भिन्न के रूप में आ जाए तो एक ट्रिक होती है या एक फॉर्मूला होता है। भिन्न में क्या होता है, अंश और हर होते हैं, नॉमिनेटर और डिनोमिनेटर होते हैं, अंश और हर, ऊपर वाला अंश नीचे वाला हर, तो इसमें जो भी पूछा है ऊपर वालों का मासा निकलेगा, यानी कि 24, 36 और 72 का निकलेगा मासा, ठीक है। मासा निकाल लो 24, 36 और 72 का। सबसे पहले आप किससे करोगे, 24 का 36 से करोगे, 12 बचेगा, 12 से 24 चलेगा, 12, 12 से 72 चलेगा, यानी कि 12 मासा आ गया, ठीक है। ऊपर वालों का निकलता है मासा और नीचे वालों को निकलता है लासा, समझ रहे हैं। तो यहाँ पर निकल आएगा इनका दस सौ और सौ का निकल आएगा लासा, तो कितना आएगा 100, तो आंसर कितना आ गया, देखो बारह बटे में सौ आया, डिवाइड दोगे तो कितना हो जाएगा 0.12, यानी कि चौथा ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, 45 का चौथा ऑप्शन करेक्ट है। बताओ समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा।
इसमें मासा पूछा था, अगर लासा पूछा होता तो भिन्नों में तो ऊपर वालों का लासा निकलता, नीचे वालों का मासा निकलता है, यानी कि जो भी पूछा जाए तो वो ऊपर वालों का निकलता है, यानी कि अंश का निकलता है, हर का आपका उसका अपोजिट निकल जाता है, समझ रहे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। भिन्न छह बटे बारह में से किसका गुणा कर दिया जाए ताकि वो अठारह बटे अड़तालीस प्राप्त हो जाए। देखो छह में कितने का मल्टीप्लाई करेंगे, तीन का, और बारह में तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो बारह तिया छत्तीस होता है, यानी कि ये तो होएगा नहीं, समझ रहे। अब देख लो वो ये कह रहा है तीन बटे चार का मल्टीप्लाई कर दो, तीन बटे चार का, देखो क्वेश्चन नंबर 46, 46 का बी ऑप्शन देखो बिल्कुल ठीक है। अब देखना छह बटे बारह में हम तीन बटे चार का मल्टीप्लाई कर दो, छह तिया अठारह, बारह चौके अड़तालीस, यानी कि अठारह बटे अड़तालीस, यानी कि इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन आपका बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, समझ रहे। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चल रहे हैं। क्वेश्चन नंबर 47 देखो, एक आयताकार कमरे की चौड़ाई उसकी लंबाई की क्या है, टू एक्स। देखो ये है लंबाई, ये है आपकी चौड़ाई, चौड़ाई जो है वो लंबाई की क्या है, टू, दो चौथाई है। देखो लंबाई को मान लिया हमने एक्स, तो चौड़ाई कितनी हो जाएगी एक्स का टू अपॉन फोर, क्योंकि दो चौथाई है, ठीक है। अब मुझे कह रहा है इसका क्षेत्रफल 640 है तो कमरे की लंबाई क्या होगी। देखो आयताकार, आयत का क्षेत्रफल क्या होता है, लंबाई गुणे में चौड़ाई, ठीक है। अब लंबाई दी है एक्स, चौड़ाई दी है टू एक्स अपॉन में फोर बराबर में 640, यही दिया कि नहीं दिया। अब देखो दो से डिवाइड कर दो कितना हो जाएगा, थ्री टू जीरो, यही आएगा ना। अब यहाँ पर चार का मल्टीप्लाई करो, एक्स बराबर में जीरो, चार दूनी आठ, चार तिया कितना हो जाएगा जी, यहाँ पर देख लो चार तिया बारह, यानी कि बारह सौ अस्सी हुआ। एक्स स्क्वायर बराबर में कितना हुआ, बारह सौ अस्सी। अब 1280 का आपको स्क्वायर रूट निकालना है, 1280 का आपको क्या निकालना है, स्क्वायर रूट। तो 1280 का मैं डायरेक्ट आपको स्क्वायर रूट निकाल, निकाल दे रहा हूं, तो एक्स बराबर में सोलह सही सोलह रूट फाइव आएगा। क्या आएगा, सोलह रूट फाइव। और एक्स को हमने क्या माना था, लंबाई। लंबाई हमसे पूछा है कि लंबाई क्या होगी, तो लंबाई होगी आपकी सोलह रूट फाइव, यानी कि तीसरा ऑप्शन करेक्ट। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने लड़के तथा लड़कियों का अनुपात दिया है, दो अनुपात में तीन, विद्यार्थियों की संख्या दे दी 340, लड़कियों की संख्या हमको बताना है। देखो विद्यार्थी तभी तो बने होंगे जब लड़के और लड़की मिले होंगे। एक कक्षा में विद्यार्थी होते हैं जिसमें लड़के और लड़कियां शामिल होती है, जिनका रेशियो हमारे सामने दे दिया टू और थ्री, टू है आपके लड़के, थ्री है आपके कौन, लड़कियां, दोनों को ऐड कर लो, यानी कि दोनों जब ऐड हुए होंगे तभी तो क्या हुआ आएगा, ये विद्यार्थी बने होंगे, यानी कि 340, पाँच से डिवाइड कर दो, एक्स बराबर में कितना हो जाएगा, पाँच चक्के तीस, पाँच अट्ठे चालीस, यानी कि सिक्सटी एट। वो कह रहे हैं लड़कियों की संख्या बता, लड़कियों की संख्या कितनी थी, थ्री एक्स, थ्री एक्स का मल्टीप्लाई कर दोगे सिक्सटी एट में, यानी कि थ्री का मल्टीप्लाई सिक्सटी एट में करो तो कितना हो जाएगा दो सौ चार, यानी कि तीसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। बताओ, बढ़िया क्वेश्चन, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि मैंने आज आपको करवा दिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 49, देखो एबीसी तीन कंपनी है, ये ये जो आपका क्वेश्चन है यूपी लेखपाल, राजस्व लेखपाल में ये क्वेश्चन देखो, यही क्वेश्चन पूछा गया था, ठीक है, यही क्वेश्चन आपका पूछा गया था। एबीसी एक कंपनी में हिस्सेदार है, किसी एक वर्ष में ए को लाभ होता है एक बटे में तीन, देखो ए बी सी, ए को लाभ होता है एक बटे में तीन, बी को लाभ होता है एक बटे में चार, ठीक है। अब सी का लाभ कितना होगा, आप देखना जब टोटल लाभ कितना भी होगा, टोटल लाभ जो है वो इसमें ए का मिल गया, बी का मिल गया, अब टोटल में से अगर हम ए और बी का घटा देंगे तो सी का प्राप्त नहीं हो जाएगा। आप सही सही बताओ, तो टोटल लाभ हमने एक एक मान लिया, अब इसमें से ए और बी का घटा दो, ठीक है, तो आपका सही आंसर कितना हो जाएगा यहाँ पर, देखो यहाँ पर जो आपका सही आंसर हो जाएगा, यहाँ पर आपको सी का लाभ निकालना है कि सी का लाभ आपका एक्चुअल में होगा कितना।
तो यहाँ पर माइनस कर लो बच्चों, वन माइनस के वन अपॉन में थ्री माइनस के वन अपॉन में फोर, तो ए सी की जो वैल्यू आएगी वो हो जाएगी आपकी पाँच बटे में बारह, ठीक है। सी का ये हिस्सा रहेगा लाभ में, वो कितना रहेगा, पाँच बटे बारह का हिस्सा रहेगा सी का, ठीक है। कोई भी लाभ मिला होगा उसमें से एक बटे तीन ए ने ले लिया है, एक बटे चार किसने ले लिया, बी ने, और जो बाकी हिस्सा बचा, जो बचा आपका पांच बटे बारह, वो सी को दे दिया, ठीक है। अब वो कह रहा है सी को पांच हजार रुपए मिले, ये हिस्सा जो होएगा वो लाभ के रूप में सी को जो मिला है वो उसके बराबर में नहीं होगा, ईमानदारी के साथ बताना। तो हमने मान लिया लाभ एक्स हुआ होगा, तो एक्स का पांच बटे में बारह जो है वो सी के पांच हजार के बराबर में है, पांच से काट दो ये हो जाएगा एक हजार, तो ये हो जाएगा आपका बारह हजार। टोटल लाभ कितना है, बारह हजार। अब वो कह रहा है ए को कितना मिला, अब ए को एक बटे में चार मिला, टोटल लाभ है आपका बारह हजार। ए को कितना मिला, सॉरी एक बटे में तीन मिला, एक बटे चार नहीं, एक बटे में तीन, तीन से काट दो, तीन चौके बारह, तो चार हजार मिला ए को। समझ रहे हैं ना, बहुत मजा आ जाएगा अगर मैं तो आपने बिल्कुल टॉपिक वाइज मेरे से पढ़ ली, समझ रहे हैं, इस तरीके से करते चलोगे जिस तरीके से मैं कर रहा हूं, समझ रहे। तो दूसरा ऑप्शन बिल्कुल correct. Next question, question number fifty, बारह सौ मीटर लंबे पुल किसी बारह सौ मीटर लंबे किसी पुल के दोनों ओर दो व्यक्ति खड़े हैं, यदि वे एक दूसरे की ओर पांच मीटर प्रति प्रति मिनट और दस मीटर प्रति मिनट की चाल से चलें तो वो एक साथ कब मिलेंगे। अब देखो दूरी कितनी दे दी, बारह, चाल बराबर में क्या होता है, दूरी बटे में समय। हमसे समय पूछा, समय बराबर में दूरी बटे में चाल। अब देखना बारह सौ मीटर की क्या दे दी, दूरी दे दी, दे दी कि नहीं दे दी। अब देखो अब जो है वो एक दूसरे की ओर चल रहा है, जब एक दूसरे की ओर चलते हैं तो चालें क्या होती हैं, प्लस होती है कि नहीं होती हैं, ईमानदारी के साथ बताना। तो यहाँ पर हमने देख लो समय निकाल ले रहे हैं हम, दोनों को प्लस कर दो, दस और पांच को प्लस कर दो पंद्रह, पंद्रह अट्टे कितना होता है एक सौ बीस, यानी कि अस्सी मिनट में जो है वो एक दूसरे को मिलेंगे। अगर मिनट में आंसर है तो ठीक है, वरना हम इसको सेकंड में चेंज कर लेंगे। आंसर मिनट में दिया तो बहुत ही अच्छी बात है, यानी कि दूसरा ऑप्शन आपका बिल्कुल क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बहुत ही सिंपल क्वेश्चन देख लीजिए। ए किसी काम को तीस दिन में करता है, सॉरी बी उस काम को चालीस दिन में करता है, वो दोनों मिलकर उस काम को कितने दिन में करेंगे। बड़ा सिंपल क्वेश्चन, एक्स का एक बटे में तीस, एक्स का एक बटे में चालीस बराबर में वन। अब आप सोचोगे एक्स क्यों लिख रहा है सर, एक्स इसलिए लिख रहा है कि आप लोगों को बाद में चल करके उल्टा नहीं करना पड़ेगा। कार समय में आपको यही करना पड़ता था कि ए का कार आ गया एक बटे में चालीस, यानी कि ये वो उस काम को चालीस दिन में खत्म करेगा। लेकिन एक्स का अगर मान के चलोगे तो आपको वो नहीं करना पड़ेगा, एंड में उल्टा नहीं करना पड़ेगा। देख लो कैसे, इन दोनों का एलसीएम ले लो, कितना हो जाएगा एक सौ बीस, ये चार बार चलाएगा फोर एक्स, ठीक है, ये कितने बार चला जाएगा थ्री एक्स, थ्री एक्स बराबर में चला जाएगा बराबर में वन, तो सेवन एक्स देख लो यहाँ पर सेवन एक्स अपॉन में वन ट्वेंटी बराबर में कितना हो जाएगा वन, तो x बराबर में कितना हो जाएगा वन ट्वेंटी अपॉन में सेवन। अब सास का यहाँ पर क्या निकाल लो, सही बटे निकाल लो, तो हो जाएगा सत्रह सत्रह सही एक बटे में सात, तो सही आंसर क्या हो जाएगा सत्रह सही एक बटे में सात, यानी कि पहला ऑप्शन आपका बिल्कुल correct. Last question, question number fifteen, ये आपके सामने दिया हुआ है सेवेंटी फाइव का एक सौ बीस परसेंट, बताओ नहीं निकाल पाओगे ये, जिसने ये इस क्वेश्चन का आंसर नहीं दिया तो मैं समझ जाऊंगा उसको मैथ बिल्कुल नहीं आने। तो इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को देना ही है। तो ये क्वेश्चंस में छोटा सा सिंपल सा क्वेश्चन है, इसलिए मैंने आप लोगों को होमवर्क के लिए दे रहा हूं। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है।
साथ ही साथ अगर आपको लगा है कि मैं जो आप लोगों को इतने डेडिकेट तरीके से मैथ पढ़ा रहा हूँ, अगर आपको लग रहा है कि बहुत अच्छी लग रही है मैथ और आपको लग रहा है कि हाँ हमारी जो मैथ की प्रैक्टिस सर करवा रहे हैं इससे बहुत ज़्यादा हमको प्रॉफिट मिल रहा है, तो दोस्तों 500 लाइक तो ही करना है यार। थोड़ी ना आपसे मैं पैसे मांग ले रहा हूँ कि ये मेरा अकाउंट है, ये मेरा फ़ोन पे नंबर है या गूगल पे नंबर है, यहाँ पर पैसे सेंड कर दो। कुछ नहीं मांग रहा यार बच्चे, केवल लाइक मांग रहा हूँ। अगर आपको अच्छी लगे वीडियो तो केवल यार वीडियो को लाइक कर देना और शेयर कर देना अपने दोस्तों को। तो दोस्तों फिलहाल की वीडियो में सिर्फ इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि मैं रोजाना इसी तरह की वीडियो आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद, जय भारत।